लास्ट वीडियो में हमने ये देखा था किस तरह ये मुख्तलिफ वॉइस ओवर हम कर सकते हैं और अगर आपकी लिप सिंकिंग ठीक ना हो तो आप मैनुअली कैसे ठीक कर सकते हैं। तो let's say ये वॉइस मैंने पहले लगा दी है, हमने पहले ये सीखा है कि वॉइस सबसे पहले लगेगी, बाद में फेस एनिमेशन होगी। मैं इस वॉइस वाले क्लिप को, ये इस पर ऑलरेडी लगी हुई है, अगर मैं प्ले करूँ तो
Hello, my name is Riz. I am an animator.
ये वही पुराने वाला क्लिप है, इसके ऊपर वॉइस लगी हुई है। थोड़ी देर के लिए मैं इस क्लिप को बंद कर देता हूँ यहाँ से। तो ये कोई और तरीका नहीं है इसको लाने का। आप दोबारा इस पर अनचेक करेंगे, अगर ये दोबारा वापस लाना होगा तो आप जो है फेस के ऊपर दोबारा क्लिक करेंगे तो ये वापस आ जाएगा। थोड़ी देर के लिए मैं इसे कर रहा हूँ बंद, ये हो गया बंद, राइट। अभी मैं इसकी फेस की एनिमेशन करना चाह रहा हूँ उसके अलावा बाकी। तो फेस की एनिमेशन करने के तीन तरीके हैं यहाँ पे। सबसे पहला तरीका जो है फेस को एनिमेशन करने का वो है Face Puppet वाला। आप इस तरीके से ये यहाँ से आप इनेबल कर सकते हैं कैरेक्टर को सिलेक्ट करने के बाद। इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने जा रहे हैं, लेकिन दूसरे दो तरीके भी बता रहा हूँ। दूसरा तरीका है फेस की एडिटर, इसके ज़रिए भी आप एनिमेट कर सकते हैं। और तीसरा और आजकल जो है वो मोशन लाइव के साथ है। तो यहाँ पे अगर आपका वेब कैम लगा हुआ है तो वो जो है एक्टिव हो जाएगा, लिंक हो जाएगा इसके साथ, राइट। तो आप जिस तरह अपने कैमरे को देखेंगे, कैमरे को, राइट, और उस तरीके से मूव करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये मूव कर रहा होगा, आपकी एनिमेशन को डिपेक्ट कर रहा होगा। जितनी अच्छी क्वालिटी का वेब कैम होगा उतनी अच्छी क्वालिटी इसकी ये कैप्चर करेगा। अगेन इस वीडियो में हम ये नहीं देख रहे, ये कहीं एडवांस जाके देखेंगे। तो इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ Face Puppet के ज़रिए एनिमेशन करने का सीखते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम ये देखेंगे कि फेस की एडिटर के ज़रिए कैसे एनिमेट करते हैं। So let's talk about face puppet. Face puppet की डिस्कशन से पहले मैं कैरेक्टर को जूम इन कर लेता हूँ उसके फेस को, ताकि आपको सही नज़र आ जाए। आल्ट दबा के, शिफ्ट दबा के मैं दोनों बटन दबाता हूँ तो ये मैं जूम इन कर रहा हूँ, राइट। इसको पकड़ के थोड़ा सा नीचे ले आता हूँ और ये बिल्कुल जो है वो अभी मेरा फेस यहाँ पे विजिबल है। आल्ट दबा के मैं सीन को थोड़ा सा इस तरफ कर दिया। अभी मैं करता हूँ Face Puppet ऑन, यहाँ से Face Puppet ऑन कर लिया। Face Puppet एडिटर एक रियल टाइम एडिटर है। जो कुछ यहाँ में आप करेंगे माउस के ज़रिए एनिमेशन ऑटोमेटिकली बन जाएगी और वो नीचे टाइम लाइन पे यहाँ पे सेव हो जाएगी जब आप रिकॉर्ड का बटन दबा के कर रहे होंगे। तो अभी हम इसको डिटेल से डिस्कस करते हैं। तो पहले हम टाइम लाइन को जो है बिल्कुल ज़ीरो पे ले जाते हैं, राइट, बिल्कुल सिफर पे चला जाए। तो टाइम लाइन को हम बिल्कुल शुरू में ले जाते हैं। तो इस Face Puppet से एनिमेशन करना बहुत ज़्यादा आसान है, लेकिन इसका एक नुकसान ये है कि हम देखेंगे आगे जाके इसी वीडियो में कि यहाँ पे टाइम लाइन में इतने ज़्यादा Keyframes लग जाते हैं कि हम उनको एडिट करना हमारे लिए एक मसला बन जाता है आखिर में। बहरहाल ये एक Face Puppet के ज़रिए हम एनिमेशन कर सकते हैं। तो Face Puppet की एनिमेशन करने के लिए आपने फेस को बहुत बहुत ज़्यादा जूम इन करना है ताकि आप आसानी से उसके सारे फीचर्स को देख रहे हों। सबसे पहला ये है। दूसरा, इस कैरेक्टर की प्रोफाइल को सिलेक्ट करना है आपने। तो यहाँ पे कुछ बनी बनाई प्रोफाइल्स हैं, फ़ीमेल की है, मेल की है। देखें जो अगर प्रोफाइल चेंज कर रहे हैं तो दो तीन जगह पे चेंज आ रही है। एक यहाँ पे चेंज आ रही है, राइट। इसके मुख्तलिफ बिहेवियर्स हैं, यहाँ पे फेस की ओवरऑल लुक है और यहाँ पे चेंज होती है प्रोफाइल चेंज करने से, और यहाँ पे कुछ फीचर्स जो हैं वो चेंज होते हैं। ये फीचर्स देखिए हम ऑन ऑफ कर सकते हैं, सिलेक्ट अनसेलेक्ट कर सकते हैं। आँख को मैंने सेलेक्ट कर लिया, डी सेलेक्ट कर लिया, ये मुख्तलिफ हिस्से हैं जिनको हम जो है अपनी मर्ज़ी से सिलेक्ट कर सकते हैं। जितने हिस्से सेलेक्ट होंगे जब हम एनिमेशन करेंगे या माउथ को जब हम फेस को मूव करेंगे तो इन हिस्सों पे की फ्रेम लगेगा, हर हिस्से पे। जितने कम हिस्से सेलेक्ट होंगे उन पे की फ्रेम नहीं लगेगा। लेट्स से अभी मैं सारे अनसेलेक्ट कर लिए, तो सेलेक्ट और अनसेलेक्ट का क्या है कि वो जो है थोड़ा सा डार्क हो जाता है जो चीज़ सेलेक्ट होती है, राइट। तो एनी how ये प्रोफाइल है, देखें ये बनी बनाई इस प्रोफाइल के यहाँ पे कुछ हिस्से हैं। देन यहाँ पे ये ये दूसरा है, यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप, यहाँ पे फुल फेस कंट्रोल है। तो ओवरऑल इसके भी नेम्स हैं कि स्माइली दिखे, एंग्री दिखे, ओवरऑल उसका बिहेवियर एनिमेशन में एंग्री हो, सैड हो या हैप्पी हो या स्केर्ड हो, डरा हुआ हो। तो ये मुख्तलिफ फेस के एक्सप्रेशंस हैं, ये इमोशंस को ज़ाहिर करते हैं। जब आप डरा होता है बंदा तो ये Cartoon Animator वालों ने अगेन जब डरा हुआ बंदा होता है तो उसके कौन से फेस के हिस्से जो है वो तब्दील होते हैं, तो उन्होंने उस तरह की प्रोफाइल बनाई हुई है। लेकिन स्टिल आप अपनी मर्ज़ी की प्रोफाइल उसमें भी एडिट भी कर सकते हैं। लेकिन एनी how मैंने यहाँ से जॉनी वाले ही प्रोफाइल सेलेक्ट की और देन मैंने यहाँ से उसकी लेट से हैप्पी वाली प्रोफाइल सेलेक्ट कर लिया। तो ये जब आप इंसान हैप्पी होता है तो ये चेहरे के हिस्से जो है वो एक्टिव होते हैं, उन, उन पे जो है चेंजेस आती हैं। तो यहाँ पे सोलो फीचर्स हैं कि आप अपनी मर्ज़ी से फीचर जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं, जो उनसे मर्ज़ी। लेट से आंखों के नीचे वाला हिस्सा यहाँ पे सेलेक्ट नहीं हुआ पड़ा तो मैं वो भी कर सकता हूँ। ये भी, ये देखिए अभी प्रोफाइल कस्टम हो गई है, यहाँ पे से कुछ भी सिलेक्टेड नहीं है बिकॉज आपने जो बनी बनाई प्रोफाइल थी उसमें चेंजेस कर दिए हैं या आपने मज़ीद हिस्सा जो है वो सेलेक्ट कर लिया है। अभी यहाँ पे अगर करेंगे तो ये आपकी सब कुछ ख़त्म कर देगा, इसकी प्रोफाइल वगैरह जो कुछ जितने हिस्से आपने सेलेक्ट किए हुए हैं सारे ख़त्म कर देगा। अगेन आप प्रोफाइल किसी प्रोफाइल को सेलेक्ट कर लेते हैं, जैसे मैं हैप्पी जो है अगेन सेलेक्ट कर लिया, तो अगर इसको दोबारा दबाएंगे तो ये क्लियर सब कुछ सिलेक्शन क्लियर हो जाएगी। अब अपनी लेट्स मैं कहता हूँ इसकी आंखों के नीचे वाला हिस्सा भी जो है वो, और यहाँ पे कुछ ऑप्शन है। इस ऑप्शन का मतलब ये है कि हेड रोटेट करे। जब आप माउस को मूव करेंगे, अभी हम ये देखते हैं थोड़ी देर में, तो ये हेड भी रोटेट करेगा, तो हेड की रोटेशन की मूवमेंट भी इसके साथ रिकॉर्ड करे। यहाँ पे एक और ऑप्शन है, इसका मतलब थ्री डी मूवमेंट, कि जब ये माउस के ज़रिए हम मूव करेंगे तो ये थ्री डी मूव करेगा, यानी कि हेड जो है वो रोटेट भी करेगा, मूव करने के साथ साथ रोटेट भी करेगा। तो ये हमारी मर्ज़ी है कि हम एक ही वक्त में सारी सारी चीज़ें रिकॉर्ड करना चाहें या हम एक एक हिस्से को, लेट्स से हम सिर्फ पहले हिस्से में, हो सकता है ऐसे भी हो सकता है कि हम सिर्फ आंखों की एनिमेशन करें, ठीक है, पहली दफ़ा सिर्फ आंखों के ऊपर हमारा फोकस हो कि वो आंखें किस तरह एक एनिमेशन के दौरान मूव करे, फिर हम दोबारा जाके टाइमलाइन को शुरू में ला के फिर उसकी सिर्फ लिप्स को हम एनिमेट करें, फिर दूसरे हिस्से में उसकी फोरहेड पेशानी को हम जो है एनिमेट करें, और आखिर में ये सारी चीज़ें अगर ये बटन दबा हुआ है तो इसका मतलब ये है कि आखिर जितनी एनिमेशन करेंगे छोटे छोटे टुकड़े वो ब्लेंड कर देगा, इन सारों को मिला के एक, एक एनिमेशन बना देगा फेस की। तो ये हमारी मर्ज़ी है कि एक ही वक्त में सब कुछ एनिमेट करें या छोटे छोटे हिस्सों को एनिमेट करके बाद में जोड़ दें। It's up to us कि हम क्या चाहते हैं इस वक्त। तो ओवरऑल क्या है कि आपने फेस को जूम करना है इतना कि वो बहुत क्लियर हो जाए, और then आपने प्रोफाइल सेलेक्ट करनी है। यहाँ से कोई प्रोफाइल सेलेक्ट कर दें तो बनी बनी प्रोफाइल्स हैं, या आप अपनी मर्ज़ी के कुछ हिस्से सेलेक्ट करना चाहते हैं वो करते हैं। देन हमारे पास जो है प्रीव्यू यहाँ पे करते हैं। प्रीव्यू का मतलब ये है कि आप एक दफ़ा एनिमेशन करके देख लें कि आपका कैरेक्टर किस तरह मूव करना चाहता है। तो प्रीव्यू का बटन माउस क्लिक से करेंगे और देन यहाँ पे कह रहा है स्पेस, तो यहाँ पे फ़ौरन से स्पेस नहीं दबा देनी। यहाँ पे एक थोड़ा सा एक टेक्निक है वो इस्तेमाल करनी है, अगर वो नहीं करेंगे तो इशू होगा थोड़ा सा। इधर आके आपने माउस को इसकी बिल्कुल सेंटर में रखना है इधर, ताकि जब आप माउस मूव करेंगे तो वो बिल्कुल अच्छे से एनिमेशन करेगा। तो इसीलिए माउस को यहाँ मैंने यहाँ पे रखा। अभी मैं स्पेस दबाऊंगा, अभी मैं प्रीव्यू करके देख लेता हूँ। मैं माउस को इधर ले जाता हूँ, मैंने सिर्फ आंखें और उसकी आईब्रोज सेलेक्ट की हुई हैं। तो आंखों के कुछ फीचर्स मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। मैं यहाँ पे दबा के अगर फेस स्पेस दबाऊँगा तो ये प्रीव्यू प्रीव्यूइंग जो है मेरा स्टार्ट हो चुका है, राइट। तो ये देखिए मैं घुमा रहा हूँ, राइट, मैं इधर उधर कर रहा हूँ तो मेरी आंखें मूव हो रही हैं, ऊपर लेके जा रहा हूँ और ये इस तरह की एक्सप्रेशन चेंज कर रहा है, राइट। सो यहाँ पे मैं अगर माउस को लेफ़्ट क्लिक करूँगा तो आंखें बंद कर लेगा। जितनी देर मैंने क्लिक की हुई है आंखें बंद की हुई हैं। अगेन आप क्लिक करके छोड़ देंगे तो ये आंखें जो है इस तरह झपकाएगा जिस तरह नेचुरल इंसान होता है। तो ये सारी आप कर सकते हैं यहाँ पे। तो मुझे कैसे पता चलेगा ये प्रीव्यू हो रहा है या रिकॉर्ड हो रहा है? यहाँ पे जब रिकॉर्ड हो रहा होगा ना तो यहाँ पे ये एनिमेशन चल रही होगी साथ में। अभी हम रिकॉर्ड करके देखते हैं। दोबारा इससे निकलने के लिए मैं स्पेस दबाऊँगा। अभी मैं करता हूँ रिकॉर्डिंग। रिकॉर्डिंग में ये साथ में एनिमेशन चल रही होगी, मेरी वॉइस भी लगी हुई है ऑलरेडी, तो वो जो है वॉइस भी चलेगी। तो मेरी मैं अभी उस वक्त बोलूँगा नहीं, मैं सिर्फ अपने माउस के ज़रिए इसकी आंखों को कंट्रोल कर रहा हूँ डायलॉग के मुताबिक। तो लेट्स सी कि कैसे होता है रिकॉर्डिंग। तो रिकॉर्डिंग में ये यहाँ पे नंबर्स भी चल रहे होंगे, तो इसका मतलब ये कि लाइव ये जो कुछ कर रहे हैं तो ये एनिमेशन के साथ सिंक हो रहा है, राइट। तो मैं जो है अभी रिकॉर्ड कर देता हूँ। मेरी आंखें और आईब्रोज सिर्फ सेलेक्ट हुई पड़ी हैं और मैं करता हूँ रिकॉर्ड। रिकॉर्ड अगेन माउस को मैं यहाँ पे ले आया हूँ। अभी मैं बोलूँगा नहीं, डायलॉग ऑलरेडी बना हुआ है। मैं क्लिक करने से मेरी आंखें बंद होंगी। मैं यहाँ पे आके स्पेस दबाता हूँ।
Hello, my name is Riz. I am an animator. Today we are learning about face animation.
तो यहाँ पे मेरी एनिमेशन यहाँ पे जहाँ पे ये सिलेक्शन ख़त्म हुई है तो ऑलरेडी उसने ख़त्म कर दिया है, राइट। तो ये जो कुछ मैंने अभी किया है ये रिकॉर्ड हो चुका है। मुझे कहाँ पे नज़र आएगा, देखें ये ऊपर वॉइस का क्लिप है और नीचे यहाँ पे ये एनिमेशन आ चुकी है Face Puppet की सूरत में, राइट। फेशियल क्लिप ये वाला है, इसमें हेड, हेड के ऊपर Keyframes लगे हुए हैं और फेस के ऊपर की फ्रेम, की फ्रेम लगे हुए, आई के ऊपर की फ्रेम लगे हुए हैं। ये बहुत ज़्यादा जूम आउट हुई पड़ी है, तो अगर मैं इसको बहुत अभी इसको मैं कर लेता हूँ जूम इन। देखें शुरू में मैंने आपको कहा था ना कि इस, इस तरह एनिमेशन करने का एक ही नुकसान है कि इतने ज़्यादा की फ्रेम लगते हैं कि मुझे समझ नहीं आती कि कौन सा की फ्रेम कौन से वाला है। अगर मैं यहाँ पे किसी को मॉडिफाई करना चाहूँ, उसकी आंखें थोड़ी देर के लिए बंद करना चाहूँ या ज़्यादा कम बंद करना चाहूँ, तो उस फ्रेम को ढूंढना मेरे लिए बहुत मसला होगा कि वो कौन सा फ्रेम है। अच्छा, इसमें जो भी यहाँ पे मूवमेंट होगी वो हेड कंसिडर किया जाएगा। यहाँ पे मैं लेफ़्ट राइट की हेड भी मूव कर रहा था। फेस, आंखों का बंद होना, आंखों का चलना, वो फेस के वो की फ्रेम लगता है। और आइज़ का मतलब ये है कि विद इन आइज़ आपका जो वो काला सा नुक्ता होता है जिस प्यूपल कहते हैं, उसको वो जो मूव कर रहा है वो उस, उसके सारे की फ्रेम इसमें लगे होते हैं आइज़ के अंदर। तो ये देखें कितने ज़्यादा Keyframes हैं। तो इनको अपनी मर्ज़ी का की फ्रेम तलाश करना और इनमें से उसको मॉडिफाई करना ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, राइट। तो ये हमने सिर्फ देखा अभी कि हम किस तरह सिर्फ दो चीज़ों को एनिमेट किया हमने, उसकी आईब्रोज़ को और उसकी आइज़ को। अगर इसी तरह हम जितने ज़्यादा टाइमलाइन को मज़ीद अगर पीछे ले आएँ, और मैं जो है अभी इन दोनों को दोबारा सारा अनसेलेक्ट कर लेता हूँ और सिर्फ जो है वो लिप्स को सिलेक्ट करता हूँ, तो लिप्स जो है मेरे माउस से कैसे कंट्रोल होंगे। और लेट से मैं आँखों का ये वाला हिस्सा, लेट से मैं जो है फोर हेड सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये दो चीज़ें सेलेक्ट कर लेता हूँ, मैं प्रीव्यू कर लेता हूँ, माउस को इधर ले आता हूँ और स्पेस दबाता हूँ, ठीक है। देखिए मेरे माउस से इनकी जो है एनिमेशन कंट्रोल हो रही है, राइट। सिर्फ इन दो फोर हेड, फोर हेड से ऑफ कोर्स आईब्रोज भी आगे पीछे जा रहे हैं, because four head पे यहाँ पे निशान नहीं बढ़ रहे हैं, because ये वो हिस्सा यहाँ पे करेक्टर है तो इतना ज़्यादा वो डिटेल में नहीं बना हुआ। तो अदरवाइज़ बहरहाल ये आईब्रोज जो है नीचे करने से देखें थोड़ा सा परेशान सा हो जाता है, चेहरा, चेहरा इसका लंबा सा हो जाता है, ऊपर करने से ये खुश हो जाता है। तो ये आ, जो है इस तरह भी आप एनिमेट कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि ये वाली एनिमेशन इसकी दोबारा जो अभी मैं करने जा रहा हूँ वो पहले वाली एनिमेशन के साथ ब्लेंड हो जाए, तो मैं दोबारा जो है स्पेस दबा के निकलूँगा बाहर। अभी मैं शुरू में आ गया, दोबारा शुरू में आके दोबारा ये ब्लेंड का बटन ऑन होना चाहिए, और अभी मैं करना चाह रहा हूँ रिकॉर्ड। तो अभी यहाँ पे जाके मैं इधर रख के दोबारा स्पेस दबाऊँगा।
Hello, my name is Riz. I am an animator. Today we are learning about face animation.
यहाँ पे आके वो खुद ही रुक गया। तो इसने क्या किया कि जो फे आइज़ की और आईब्रोज़ की मूवमेंट थी उनके साथ ये जो हमने एरिया सेलेक्ट किए हुए थे इनको क्या कर दिया, सिंक कर दिया, इसके साथ ब्लेंड कर दिया, उसके साथ मिला दिया, ठीक है। तो वो कहाँ पे नज़र आएगा हमें, तो ये मुख्तलिफ उसकी देन यहाँ पे आप क्लिक करने से ही मुख्तलिफ ट्रैक्स खुल जाएंगे, वहाँ पे उसकी की की फ्रेम लग, लगे होंगे जहाँ जहाँ भी रेलेवेंट है। ये लेफ़्ट आईब्रो का है, ये राइट का है, मुख्तलिफ इसी तरह ये लेफ़्ट आई का है, ये राइट आई का है। तो ये मुख्तलिफ जो है की फ्रेम यहाँ पे लगते हैं और बहुत ज़्यादा लगते हैं। तो बहरहाल ये हमने देखा कि आप किस तरीके से टुकड़ों की सूरत में एनिमेशन करके उनको बाद में ब्लेंड कर सकते हैं। और ये हमने इस एक को डिस्कस नहीं किया कि three D movement, again three D movement को मैं प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। इसको अगर ऑन करके आप करेंगे और स्पेस दबाएंगे अभी तो वो जो हेड रोटेट करेगा। माउस जो है अभी हेड रोटेशन और अगेन ये जो हिस्से हैं ये जो आपने सेलेक्ट किए हुए हैं these these parts, इनको भी साथ में मूव कर रहा है। आपकी मर्ज़ी है कि आप एक ही वक्त में सारी चीज़ों को सिलेक्ट करके और उनको एनिमेट करें, या आप डिटेल से किसी चीज़ को एनिमेट करना चाहते हैं तो आप उसको सोलो करेंगे, एक फ़ीचर को सिलेक्ट करेंगे, सोलो का मतलब ये एक होता है, एक फ़ीचर को सिलेक्ट करेंगे सिर्फ उसको डिटेल से एनिमेट करेंगे, तो देन जो है इस तरह एनिमेशन कर पाएंगे आप। जो कुछ करेंगे अगर रिकॉर्ड करके तो करेंगे तो वो वहाँ पे नीचे टाइमलाइन पे रिकॉर्ड हो जाएगी। तो ये वॉइस की लिप सिंकिंग के बाद वाला स्टेप होता है। इस तरीके का फ़ायदा ये है कि बड़ी आसानी से एनिमेशन हो सकती है हमारे अपने माउस की मूवमेंट से, we can animate. But the problem is कि हम जो है फी ये नीचे टाइमलाइन पे इतने ज़्यादा Keyframes लग जाते हैं कि हम अगर थोड़ी सी कुछ चीज़ें मॉडिफाई बाद में करना चाहें वो हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाती हैं। तो इसके फ़ायदे भी हैं, इसके नुकसान भी हैं। अगेन अपनी सिचुएशन के मुताबिक आप ख़ुद ये फ़ैसला करेंगे कि मेरे लिए इस वक्त कौन सी एनिमेशन का तरीका जो है वो सही है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि फेस को एनिमेशन जो है वो फेस की एडिटर से कैसे हम फेस को एनिमेट कर सकते हैं, जो कि एक और तरीका है फेस को एनिमेट करने का। See you in the next video.